Hello guys, welcome here. जैसे कि लास्ट एपिसोड में देखा था हमने, वुजिन इवॉल्व हो चुका होता है और वो वहां से भागते हुए कंपटीशन में शामिल होने के लिए जा रहा होता है। और तभी दोस्तों लास्ट में उसको डिवाइन क्रोकोडाइल एम्परर पिल मिल जाती है। hello guys, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक किया। और गाइस अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आए वीडियो देखने के लिए तो प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करिए। अब देखते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं कि चैन वुजिन उस क्रोकोडाइल पिल को अपने हाथ में लिए होता है और उस पिल को वो देखते हुए कहता है, हाँ क्या बात, सबसे पहले क्रोकोडाइल पिल मेरे हाथ में आई है। और इस चीज से बहुत खुश होता है वो। और गाइस लास्ट टाइम मैंने आपको पांच गोलियां बताई थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे सत्रह गोलियां हैं। तभी वुजिन जो बीस नीचे गिरे पड़े हुए होते हैं लड़के आपस में, उनको देखते हुए सोचता है यहाँ पे सत्रह क्रोकोडाइल एलेक्सर पिल्स और बाकी हैं, उन्हें ढूंढने में काफी परेशानी महसूस हो रही है, मुझे लगता है थोड़ा टाइम तो लगेगा इसको ढूंढने में। फिर दिखाते हैं कि वो क्रोकोडाइल पिल को देख के सोचता है क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे मैं जल्द से जल्द एलेक्सर को हासिल कर सकूं। फिर वुजिन कहता है अगर मैं इसके बारे में कुछ अलग तरह से सोचता हूँ तो शायद मैं उसे जल्दी से हासिल कर सकता हूँ। फिर ये बात बोलने के बाद में चैन वुजिन एक इविल स्माइल करते हुए कहता है मेरे पास जो है करने के लिए सबसे पहले सभी डीमंस को हराना है मुझे। और ये कहते हुए वो उस गोली को खा लेता है। और गाइस जैसे ही वो खाता है उस गोली को, तुरंत उसके अंदर से बहुत सारी स्पिरिचुअल पावर निकलना शुरू हो जाती है। और हाँ गाइस ये बताइए, ये जो वुजिन का अवतार है मुझे बहुत अच्छा लगा, मतलब ये हैंडसम बहुत ज्यादा है, ये मुझे देखने में बहुत अच्छा लगा। फिर दिखाते हैं कि जंगल में बहुत ढेर सारी आवाजें आ रही होती हैं और दूसरी तरफ अपना चैन वुजिन उस क्रोकोडाइल पिल को खाने के बाद में कल्टीवेट कर रहा होता है, अपने स्पिरिचुअल पावर को बढ़ा रहा होता है। और तभी दिखाते हैं कि वुजिन अपने हाथों में, नारुतो में जैसे दोस्तों वो चक्रा नहीं होते थे जिसमें पोजीशन बनाते थे, ये बिल्कुल वैसे ही अपनी फिंगर्स को, अपने हाथों को वैसे बिल्कुल घुमाते हुए कुछ करता है। और तभी दिखाते हैं कि लास्ट में चैन वुजिन वहां पे कुछ स्किल एक्टिवेट करने लगता है अपनी, और उसके चारों तरफ से स्पिरिचुअल वर्ड्स निकलने लगते हैं और स्पिरिचुअल पावर भी साथ में। और जो उसके माथे पे आधे चांद का निशान होता है वो भी ब्लू कलर का चमकना स्टार्ट हो जाता है। फिर सीन बदलता है दोस्तों और दिखाते हैं कि चैन वुजिन की स्पिरिचुअल पावर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और उसके चारों तरफ धुआं बोल सकते हैं या एनर्जी बोल सकते हैं, बहुत ज्यादा फैलना शुरू हो जाती है। और वो एनर्जी इतना ज्यादा फैलने लगती, इतना ज्यादा फैलने लगती है कि पूरे आसमान में पूरा अंधेरा ही अंधेरा हो जाता है उस एनर्जी से, उस धुएं से बोल सकते हैं। या फिर फिर अगले सीन में दिखाते हैं कि चैन वुजिन चांद की तरफ देख रहा होता है और दोस्तों वहां पे सिर्फ चांद ही बचा होता है जिसको देख सकते हैं आप, वरना सब तरफ अंधेरा हो जाता है। फिर दिखाते हैं कि इस तरह से अपनी पावर रिलीज करने के बाद में वो हंसते हुए कहता है <laughs> सच में मैंने अपनी डीमन बॉडी की इंटेंट एबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ा ली है। और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि वहां पे बहुत ढेर सारे डीमंस आपस में फाइट कर रहे होते हैं। तभी एक बतख वाला डीमंस वहां का ऐसा माहौल देखने के बाद में शॉक्ड होते हुए कहता है क्या यहाँ पे क्या हो रहा है, ये ऐसा सब कुछ क्यों हो गया एकदम से माहौल, यहाँ का मौसम भी बदल चुका है, अंधेरा हो गया है पूरी जगह पे। उस बतख वाले डीमन के इस बात को बोलने के बाद में दिखाते हैं कि दूसरे साइड में टूशांग और वो फॉक्स डीमन दोनों आपस में लड़ रहे होते हैं। उनकी फाइट बहुत अच्छे लेवल पे चल रही होती है और देखा जाए तो दोनों की पावर एकदम सेम लेवल पे होती है और उनकी पावर में बहुत सारा स्पिरिचुअल ऑरा निकल रहा होता है दोस्तों। और तभी दिखाते हैं कि उनकी आपस में तलवार लड़ती है, लेकिन टूशांग टाइगर डीमन की पावर बहुत ज्यादा होती है और वो एकदम से अपनी स्पिरिचुअल पावर को बढ़ाते हुए फॉक्स डीमन को पीछे की ओर धक्का दे देता है और वो उछलता हुआ पीछे की ओर जा रहा होता है। तभी दिखाते हैं कि वो फॉक्स डीमन पीछे जाते हुए टूशांग से बोलता है, आपके पास बस क्या इतनी ही ताकत है, बस आप इतना ही कर सकते हैं। और तभी वो अपना एक अटैक रिलीज करता है, शायद विंड टाइप का होता है दोस्तों ये अटैक। उस अटैक के दो लेयर्स बन के आप वहाँ पे जारी होती हैं और तभी दिखाते हैं कि उसका अटैक एकदम से विंड ब्लेड की तरह आगे बढ़ते जा रहा होता है और टूशांग उसको देख रहा होता है। और तभी उसके इस अटैक को आता हुआ देख के तुशान एकदम से अपना स्पिरिचुअल पावर अपने हाथ में जमा करता है और अपने हाथ से ही उसके विंड ब्लेड को बीच से काट देता है और उससे चिल्लाते हुए कहता है, क्या तुम्हारे पास भी बस इतना ही सब कुछ है, तुम इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते हो, दिखाओ तुम्हारे पास कितनी ताकत है। और जैसे ही फॉक्स डीमन इस बात को सुनता है वो गुस्से में उससे कहता है, यह अभी तक खत्म नहीं हुआ है तुशांग टाइगर डीमन, अभी मैं तुमको दिखाता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ। और तभी फिर से वो अपने फैन के ऊपर स्पिरिचुअल पावर को जमा करना स्टार्ट कर देता है। और दोस्तों जैसे ही वो अपनी स्पिरिचुअल पावर को जमा कर रहा होता अपने फैन पे, उतने में ही टाइगर डीमन तुशान एकदम से आता है अपने स्पिरिचुअल पावर को अपने मुक्के में लगाते हुए और उसके तरफ अटैक के लिए आगे बढ़ रहा होता है, जिसको देखने के बाद में फॉक्स डीमन थोड़ा शॉक्ड हो जाता है, अरे ये एकदम से यहाँ कैसे आ गया। फिर एकदम से देखते हुए कहता है, क्या ये कैसे हो सकता है, इसकी स्पीड तो बहुत तेज हो गई पहले से। और तभी दिखाते हैं कि तुशांग का अटैक फॉक्स डीमन बहुत मुश्किल के साथ रोक पा रहा होता है। अपनी स्पिरिचुअल पावर जो उसने फैन पर जमा की होती है उसको बड़े मुश्किल से कंट्रोल कर पा रहा होता है। और दूसरी तरफ टाइगर डीमन तुशांग वहां पे अटैक कर रहा होता है, उसके ऊपर प्रेशर बढ़ा रहा होता है अपनी पावर का, और दोनों का अटैक आपस में लड़ता है, बूम। तभी दिखाते हैं टाइगर डीमन तुशांग एकदम से अपना पावर को बढ़ाते हुए कहता है, अगर तुम्हारे पास ये मैजिक वेपन नहीं होता, कोल्ड मून फैन नहीं होता, तो आप अब तक सफेद लोमड़ी अब तक मर चुके होते। और साथ ही ये कहने के साथ बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा होता उसके ऊपर। टाइगर डीमन तुशांग की ये बात सुनने के बाद में फॉक्स डीमन, जो कि टाइगर डीमन का अटैक बड़ी मुश्किल से रोक पा रहा होता है, जैसा कि उसके फेस पे भी आप देख सकते हैं कि उसको अटैक रोकने में बहुत ज्यादा परेशानी हो रही होती है, वो तुशांग से बोलता है, तुम चुप हो जाओ, बीसी करना बंद करो, फाइट पे ध्यान दो, बदतमीज डीमन। तभी एकदम से दिखाते हैं अगले सीन में कि टाइगर डीमन तुशांग बहुत ज्यादा मतलब शॉक्ड हो जाता है, एकदम से चिल्ला के बोलता है, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ का माहौल एकदम से चेंज कैसे हो गया, देखो मौसम को, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा होता जा रहा है। टाइगर डीमन की ये बात सुनने के बाद में फॉक्स डीमन वो भी शॉक्ड होते हुए एकदम से कहता है, क्या कोई अनमोल पावर हाउस है जो यिन यान को उलट दे रहा है यहाँ पे, बोले तो यिन यान की पावर को। फॉक्स डीमन की ये बात सुनने के बाद में टाइगर डीमन गुस्सा होते हुए कहता है और अपने हाथों में अपनी स्किल को एक्टिव करने लगता है, वही वाली घोस्ट वाली गाइस, कलर देख के तो आपको पता ही चल रहा होगा, और कहता है मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि डीमन गॉड अपनी सुपर नेचुरल पावर को प्रदर्शित करता है, डीमन गॉड सच में मेरी मदद कर रहे हैं। और दोस्तों तभी हमें दिखाते हैं कि अगले सीन में जो अपनी उसने स्किल यूज करी होती घोस्ट वाली, उसमें से बहुत ढेर सारे घोस्ट बाहर निकलना स्टार्ट कर देते हैं। और टाइगर डीमन ये देखने के बाद कहता है मैं जिन घोस्ट को कंट्रोल करता हूँ उनका यूज केवल अंधेरे में ही पूरी ताकत के साथ किया जा सकता है। तभी दिखाते हैं उनमें से एक घोस्ट बहुत तेजी से अटैक के लिए आगे बढ़ रहा होता है और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि टाइगर डीमन उसके पास जितने भी घोस्ट होते हैं सबको रिलीज कर दिया होता है अटैक करने के लिए। और दूसरी तरफ उसके घोस्ट रिलीज होने के बाद में फॉक्स डीमन की तरफ अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं और दिखाते हैं कि उनके बहुत बड़े बड़े नाखून बाहर होते हैं अटैक करने के लिए। और साथ ही दोस्तों दिखाते हैं कि टाइगर डीमन तुशांग अपने हाथ में स्पिरिचुअल पावर को इकट्ठा करने के साथ में फॉक्स डीमन के ऊपर अटैक करते हुए कहता है तुम अब भाड़ में जाओ, तुम नरक में जाओ कमीने। I hope guys कि आपको एपिसोड देखने में बहुत मजा आया होगा। और हाँ, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करें, आपकी सपोर्ट की बहुत जरूरत है। अगर आपने सब्सक्राइब एंड लाइक नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करके जाइएगा। Thank you for watching my video, love you all.